नमस्ते, Tradeplace के Pro Trading Application Rocket Plus में आपका स्वागत हैं इस वीडियो में हम देखेंगे कि आप कैसे Watchlist को Create कर सकते हो, Manage और Customize कर सकते हो आपके Needs के अनुसाथ जैसे ही आप Login करते हो, आपको Watchlist दिखेगा, जहापे Pre-Defined Watchlist अल्रेडी अवेलबल रहेगा जैसे की Nifty IT, Nifty 50 और Bank Nifty जो आपके लिए यूसफुल रहेगा अभी हम आपको बताएंगे कि आप अपना Watchlist कैसे Create कर सकते हो आपके Right Corner पर तीन डौच है, उसे क्लिक करें और Create New पर सलेक करें अभी आप अपने Watchlist को कोई भी नाम देकर Create Watchlist पर Create करें पर एक्जामपल मैंने नाम दिया है स्टॉक और फिर Create Watchlist पर क्लिक कर दिया जैसे की आप देख सकते हो आपका Watchlist क्रियेट हो चुका है Watchlist क्रियेट होने के बाद आप इसमें स्क्रिप्ट आड़ कर सकते हो अभी आप Search पर क्लिक करें अपने स्क्रिप्ट को सलेक करें और प्लेस बटन को सलेक करें अड़ करने के लिए अगर आपको Option Securities एड़ करना हो तो स्क्रिप्ट का नाम टाइप करें उसके बाद एकस्पारीम मंत और स्ट्राइक प्राइस टाइप करें और आसानी से सर्च करें अगर आपको सारे Option को देखना हो तो OPT टाब को सलेक करें इस तरीके से आप Securities के सारे Options को देख सकते हो फ्यूचर स्क्रिप्ट को एड़ करने के लिए टाइप करें स्क्रिप्ट का नाम और FUT या फिर FUT ओप्शन को सलेक्ट करें Edit Watch List इस ओप्शन को सलेक्ट करके आप अपने स्क्रिप्ट को डिलीट कर सकते हो या Position को एड़िस्ट कर सकते हो Filter Option Watch List में Top Right Corner पर तीन डॉर्ट को क्लिक करें और Sort By ओप्शन को सलेक्ट करें View Filters इसमें आप तीन फॉर्मेट में View देख सकते हैं जैसे की List View, Card View और Heat Map List View इसमें आप अपने स्क्रिप्ट के Basic View देख सकते हो जैसे की Last Trading Price और Change of Percentage Card View इस View में आपको LTP और Change of Percentage एक Grid के रूप में बताएगा Heat Map ये एक Two Dimensional Data Visualization है जहाँ पे Colors आपके Values को Represent करता है ये Simple Heat Map आपको एक Quick Visual Summary देता है Dark Green Color जिस Stock ने अच्छा Perform किया है और Dark Red Color जिस Stock ने बुरा Perform किया है Sort By Filter Option यहाँ आपको Script Name, Alphabetic Order, Last Trading Price और Change in Percentage के जरिए फिल्टर कर सकते हैं Hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अधिक जानकारी के लिए आप हमें हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें तरी जा हमें हमें